अस्सलाम वालेकुम। इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आप किस तरह से Eduroam wifi को कनेक्ट कर सकते हैं। Eduroam एक्चुअली दो वर्ड से मिलकर बना है, एजुकेशन रोमिंग, जो University में स्टूडेंट्स को इंटरनेट प्रोवाइड करता है। सो वीडियो को स्टार्ट करते हैं हम। तो आपने करना क्या है कि नीचे बार में wifi का ऑप्शन है, उसे क्लिक करना है। उसके बाद wifi के अंदर एंटर होके अगर पहले से कनेक्ट है Eduroam तो उसे फॉरगेट कर देना है। सो राइट क्लिक करके आप उसे फॉरगेट कर देंगे, और अगर पहले से कनेक्ट नहीं है तो आप अगले स्टेप्स फॉलो करें। उसके बाद आपने कनेक्ट पे क्लिक करना है। सो कनेक्ट पे क्लिक करने के बाद वो आपसे यूज़र नेम और पासवर्ड मांगेगा। आपका यूज़र नेम University की तरफ से अलॉटेड होगा आपको। सो जैसे कि 22 यानी आपका पहले होगा सेशन, उसके बाद आपका होगा डिपार्टमेंट, उसके बाद आपका होगा रोल नंबर, जैसे 22 सी एस एंड आगे फॉर एग्जांपल 100 एट द रेट, उसके बाद होगा स्टूडेंट्स डॉट आपकी University का नाम, फॉर एग्जांपल मेरी University का नाम U E T taxila dot E D U dot P K. उसके बाद आपने अपना पासवर्ड देना है जो कि हर University का अपना होता है। सो मेरी यूनी का है U E T at one two three. So ये कॉमन पासवर्ड होगा। सो फिर आपने ओके पे क्लिक करना है। सो यहाँ से वो आपको दिखाएगा कंटिन्यू कनेक्टिंग और ऐसा कुछ मैसेज। सो फिर से आपने कनेक्ट पे क्लिक करना है। सो वेरी नेक्स्ट स्टेप में वो आपसे पूछेगा कि आप क्या पासवर्ड देना चाहते हैं, तो आप वहाँ पे कोई न्यू पासवर्ड देंगे और ये रिकवर नहीं हो सकता, देयरफॉर आप इसे कहीं पे लिख लें ताकि ये बाद में भी याद रहे। जैसे ही आप ओके करेंगे तो हमारी wifi कनेक्ट हो जाएगी। सो अब हम सेटिंग्स में भी जाके देख लेते हैं। सेटिंग्स में आप देख सकते हैं यहाँ पे लिखा हुआ है U T taxila dot E D U dot P K, D N S आ रहा है, और उसके बाद आप इसकी स्पीड भी देख सकते हैं one forty four M B P S है, जो कि एक अच्छी स्पीड है। याद रहे कि ये process first time just P C पर ही हो सकता है। सो आप फ़ोन वगैरह पे ट्राई करेंगे तो ये नहीं होगा। सो आपने पीसी पे इन स्टेप्स को फॉलो करते हुए अपना पहले Eduroam setup करना है, उसके बाद आप किसी भी डिवाइस पे इसे चला सकते हैं। सो अल्लाह हाफिज़, थैंक यू।